Hello friends, welcome back to my happy place my terrace garden. मैं शिल्पा भोपाल से। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्त ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं अपने कुछ hibiscus के प्लांट्स जो हैं वो रिपोर्ट करने वाली थी, तो सोचा आप लोगों के साथ भी मैं उन्हें शेयर कर दूँ। उससे पहले मैं अपनी कुछ hibiscus की ब्लूम्स आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। देखिए मेरे जो गेंदे के फ्लावर्स हैं वो कितने ही प्यारे ब्लूम हो रहे हैं और ये देखिए मेरा hibiscus कितने सुंदर सुंदर कलर के अभी hibiscus मेरे गार्डन में लग रहे हैं, आप देख सकते और बहुत प्यारी प्यारी कलियां भी आई हुई हैं। तो मैंने जब अभी अपना लास्ट अपना जो वीडियो है वो शेयर किया था शॉपिंग वाला, तो मुझ पे मुझे उसमें काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे कि आप जब भी hibiscus का प्लांट जो है वो करेंगे, रिपोर्ट करेंगी, तब आप हमारे साथ शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं अक्सर ऐसा होता है कि मैं प्लांट जब भी लेकर आती हूँ तो रिपोर्ट कर लेती हूँ, तो वीडियो शेयर नहीं कर पाती हूँ। तो इस बार मैंने सोचा कि चलिए आज आप लोगों के साथ मैं इसको शेयर कर ही लेती हूँ कि किस तरीके से मैं अपने जो नर्सरी से लाए हुए प्लांट्स हैं वो रिपोर्ट करती हूँ। और ये फूल आप लोगों को ना दिखाऊँ ऐसा हो नहीं सकता, जब भी मैं वीडियो बनाऊँ। तो देखिए अभी भी एलेमेंडा पे बहुत सुंदर फ्लावरिंग चल रही है और इसका कलर जो है वो दिन पे दिन डार्क होते जा रहा है, बहुत ही सुंदर इसका कलर निकल कर आ रहा है। ये देखिए इम्पेशेंस भी हर जगह खिलना स्टार्ट हो गया और येलो एलेमेंडा के साथ इम्पेशेंस कितने ज्यादा सुंदर दिख रहे हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ये सॉइल मिक्स बना लिया और ये मेरा रेगुलर सॉइल मिक्स है, जैसा मैं हमेशा पॉटिंग मिक्स बनाती हूँ उसी हिसाब से मैंने लिया है। एक पार्ट मेरा गार्डन सॉइल है जो मेरे पुराने गमलों की निकली हुई अच्छे से सुखाई हुई, और एक पार्ट मैंने कंपोस्ट ले लिया है, वर्मी कंपोस्ट और काउडंग कंपोस्ट का मिक्स है ये। इसमें मैंने थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट डाला है, थोड़ा सा बोन मील डाला है, नीम खली मिलाई है, फंजीसाइड का पाउडर मिलाया है और मेरे घर की बनी हुई खाद है जो पत्तों वाली और किचन वेस्ट कंपोस्ट की, उसको मिक्स करके मैंने बना लिया है। तो ये सारी चीजें हैं, बाकी की चीजें हम लोग, ये तो बेसिक पॉटिंग मिक्स है, बाकी की चीजें तो हम लोग इसमें डालते ही रहेंगे। फर्टिलाइजर जो है टाइम टू टाइम हम इसमें डालते रहेंगे। तो मैं अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। तो मैंने ये पैकेट से ये निकाल लिए हैं मेरे प्लांट्स और एक तो मेरा ये पॉट में है तो इसको मैं अभी बाद में शिफ्ट करूंगी। ये छोटे से जो पॉट में मेरा पर्पल कलर का प्लांट है, तो ये देख सकते हैं आप जैसे कि ये पूरी तरीके से ही रेड सॉइल है और मैं रेड सॉइल में अपना कोई भी प्लांट रहने नहीं देती हूँ। तो मैं इसकी सारी ही जो ये रेड सॉइल है ये निकाल लूंगी, जो मेरी हाथ से निकल सकती है हल्की हल्की, वो तो मैं हाथ से निकालूंगी, लेकिन इससे ये जड़ें टूटने का भी इसमें डर रहता है। तो मैंने ये देख सकते हैं आप यहाँ पे बकेट में पानी रखा हुआ है, इसके अंदर मैं इसको डिप करके अभी पाँच पाँच मिनट के लिए रख दूंगी। पाँच मिनट में ही इसकी जितनी भी रूट्स हैं वो सारी निकलकर हमारी बाहर आ जाएंगी। और मुझसे अक्सर आप लोग पॉट का साइज पूछते हैं, तो आप देख सकते हैं मैं हमारे मेरे जो hibiscus या जितने भी मेरे परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो मैं ये डस्टबिन लेती हूँ, एक साथ मैंने खरीद लिए हैं ये सारे, ये मुझे तीस तीस रुपए के पड़ जाते हैं। तो यही डस्टबिन का जो साइज़ है आप देख सकते हैं, ये काफ़ी अप्रोप्रिएट होता है हमारे परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए। और इसमें मेरे काफ़ी बड़े बड़े जितने भी मेरे hibiscus के प्लांट्स में अभी ब्लूमिंग चल रही है, वो सारे मैं अपने इन्हीं साइज़ के जो मेरे डस्टबिन रहते हैं इन्हीं में ही मैं लगाती हूँ। तो अब मैं आपको इसमें शिफ्ट करके पहले इसकी मैं सॉइल निकाल के आप लोगों से मिलती हूँ। ये देखिए इसकी भी जो ऊपर ऊपर की सॉइल है हल्के से निकल रही है, वो मैं निकाल लूंगी, बाकी मैं इसको पानी में डिप कर दूंगी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसकी पूरी ही जो सॉइल है ये पूरी मैंने निकाल दी है। अगर ये ब्लैक सॉइल में लगा हुआ होता तो मैं इसकी सॉइल कभी नहीं निकालती, लेकिन ये रेड सॉइल में है और रेड सॉइल बहुत ज़्यादा चिकनी होती है जो कि हमारे रूट्स को बहुत ज़्यादा फैलना फैलने नहीं देती। तो इसीलिए मैं हमेशा ही जो भी रेड सॉइल है वो रिमूव करके ही मैं प्लांट लगाती हूँ। और ये वाले इसमें भी बास्केट लगी हुई थी प्लास्टिक की, तो वो ये तो देख सकते हैं आप, तो ये प्लास्टिक की बास्केट मैंने काट के निकाल दी है। इसके ऊपर वैसे काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज होती रहती हैं कि बास्केट लगा के प्लांट लगाना चाहिए या बास्केट निकाल देना चाहिए। तो मैं तो हमेशा का मेरा एक्सपीरियंस जो है वो यही है कि मैं हमेशा बास्केट रिमूव करके ही अपने प्लांट्स लगाती हूँ। तो आप देख सकते हैं इसकी बहुत ज़्यादा रूट भी बड़ी हो गई थी, तो मैं यहाँ से थोड़ी सी इसकी रूट भी काट दूंगी और अब मैं इसको लगा दूंगी। ये देख सकते हैं आप, ये प्लांट, ये डस्टबिन में मैंने ये जो मेरा पॉट है इसके अंदर मैंने सॉइल डाल के रख ली है और बस अब ये ऐसे के ऐसे ही मैं इसको इसमें लगा दूंगी और फिर इसके ऊपर मिट्टी डाल डाल दूंगी। तो अगर इसकी जड़ें जैसे बहुत ज़्यादा बड़ी हैं तो हल्की हल्की सी मैं इसकी जो रूट्स हैं वो अभी ट्रिम करके ही लगाऊंगी। इसी से पता चलता है कि ये हमारा जो प्लांट है ये कितना ज़्यादा मैच्योर्ड प्लांट था और बहुत सही रेट पे मुझे ये प्लांट मिल गया था। और अभी बारिशें हैं तो बहुत अच्छी तरीके से प्लांट अपने आप को रिकवर कर लेगा। तो ये बहुत सही समय है अभी इस टाइम पे आप भी अपने गार्डन में जितने चाहें परमानेंट प्लांट्स जो हैं वो ला करके आप अभी ऐड कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने इसको सेंटर में रख दिया है। अब मैं इसके चारों तरफ से इसमें मिट्टी डाल दूंगी और अच्छे से इसमें मैं वाटरिंग कर दूंगी और थोड़ा सा इसके ऊपर फिर मैं फंजीसाइड का जो पानी है वो फंजी पानी जो मैं डालूंगी वो मैं फंजीसाइड का डालूंगी। तो मैं ये लगा के आपसे मिलती हूँ। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, ये मेरा पर्पल वाला प्लांट है जो बहुत ही मुझे रेयर लगा था, जो मैंने तुरंत इसको बाय कर लिया था। तो उसी टाइम मैंने आपसे कहा था कि इसमें मुझे ये दो कटिंग दिख रही हैं और देखिए लकीली मुझे इसमें दो प्लांट मिल गए हैं। ये एक प्लांट तो था ही और यहाँ से ये देखिए मैंने अभी ये एक छोटा सा प्लांट ये अभी और एक निकाला है। तो अब ये तो नहीं पता मुझे कि ये सेम कलर का है, अगर सेम कलर का होगा तो भी मैं बहुत लकी हूँ क्योंकि ये बहुत रेयर और बहुत अच्छा प्लांट मुझे मिल गया था। और अगर कोई और कलर मिल जाता है तो और ज़्यादा लकी हूँ। तो देखती हूँ मैं इसको भी एक अलग पॉट में मैं इसे लगा लूंगी और फिर देखते हैं इसका क्या रिजल्ट निकलता है, ये कौन से कलर का प्लांट। तो देखिए कभी कभी हमारे साथ ऐसा भी हो जाता है कि हमें एक के साथ एक प्लांट फ्री मिल जाता है। वैसे ही ये प्लांट मुझे बहुत कम रेट में मिल गया था और लकीली उसमें मुझे एक प्लांट एक्स्ट्रा भी मिल गया है। तो देखिए इसकी जो रूट बॉल्स है इसकी मैं हल्की हल्की सी ही सॉइल हटाऊंगी, बहुत ज़्यादा नहीं हटाऊंगी। इस प्लांट को मैं ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहती हूँ। और इसमें कुछ रेड के साथ ब्लैक सॉइल भी मिली हुई है, तो ये अभी मेरे साथ चल जाएगी और बास्केट भी नहीं लगी है इसमें, तो मैं इसको ऐसा का ऐसा ही लगा देने वाली हूँ।
तो ये आप देख सकते हैं, ये वाले कट, छोटे प्लांट को भी मैंने न, उसी नर्सरी पॉट में फिर से लगा दिया है, जिससे कि इसकी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी। और ये सारे प्लांट्स को भी मैंने रिपोर्ट कर लिया है अच्छे से। अभी मैं इन्हें वाटरिंग कर दूँगी। पत्तियाँ कुछ मुरझाई सी दिख रही है और हमारे यहाँ पे अभी धूप निकली हुई है, लेकिन आज काफ़ी अच्छी बारिश का फोरकास्ट है हमारे यहाँ पे, तो शाम तक बारिश ज़रूर गिरेगी। तो बढ़िया से ये सारे प्लांट्स उम्मीद है कि चल जाएंगे। और देखिए इनमें कई ऐसे प्लांट्स में कैटरपिलर्स ने खाया हुआ है, तो मैं इस पर अच्छे से फंजी फंजीसाइड का स्प्रे भी कर दूंगी अभी। तो बस फ्रेंड्स, मेरे आज के वीडियो में इतना ही था। अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप लोग लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। जल्द ही किसी नए वीडियो में आप लोगों के साथ मुलाकात होगी फ्रेंड्स, तब तक ले bye, take care, happy gardening.